बिहार में होने वाले अस्सी हज़ार पदों पर प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में BEd और DElEd का मामला इतना आसानी से जो है वो आपका शांत होने वाला नहीं है। भले ही यहाँ पर सरकार चाहे कि कुछ उस तरीके का तथ्य को छुपाकर सुप्रीम कोर्ट से कोई उस तरीके का ऑर्डर लाकर BEd वालों को बीपीएससी प्राइमरी टीचर में शामिल कर लें, उसके बाद भी ये वैकेंसी जो है वो आपकी फंस जाएगी, क्योंकि जो DElEd वाले अभ्यर्थी हैं वो भी यहाँ पर कोर्ट में जाने के लिए जो है वो तैयार है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमरजीत और आप देख रहे हैं right to education Sonbhadra YouTube channel. और यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि कल जो है बिहार सरकार के एजुकेशन डिपार्टमेंट के अपर मुख्य सचिव I S के के पाठक की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में जो है याचिका दायर की गई और उस याचिका में यहाँ पर आपके संख्या को लेकर भी जो है आपका मेंशन किया गया, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि BEd अभ्यर्थियों की जो है वो संख्या बीपीएससी प्राइमरी टीचर में चार लाख है और जो DElEd वाले अभ्यर्थी हैं उनकी यहाँ पर संख्या एक लाख भी नहीं बल्कि यहाँ पर एक लाख से जो है वो कम संख्या है। इसलिए जो आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर में टोटल अस्सी हज़ार पदों पर प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती की जाएगी तो उसमें किसी भी तरीके से BEd वाले अभ्यर्थियों को शामिल करने के बाद ही यहाँ पर जो है आपकी शिक्षक भर्ती होगी। बाकी ये जो आपका न्यूज़पेपर है, इसी न्यूज़पेपर में आपके संख्या के बारे में दिया गया, तो यहाँ से आपको थोड़ा सा अच्छे से जो है वो समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका हेडलाइन है, यहाँ पर आपका बोला गया कि राहत की गुहार, राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जो है वो यहाँ पर अपनी एसएलपी जो है वो दायर की है। BEd पास को प्राथमिक शिक्षक में मौका दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट जो है यहाँ पर सरकार चली गई। मतलब अभी तक तो अभ्यर्थी ही जा रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर सरकार भी क्या कर रही है कि BEd वालों के पक्ष में, BEd वालों के पक्ष में सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट जो है वो चली जा रही है। आगे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया कि राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर की और कहा कि BEd जो BEd डिग्री धारक हैं उनको प्राथमिक शिक्षकों के पद पर नियुक्ति का अवसर जो है आपका मिलना चाहिए। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने सुप्रीम कोर्ट में इस याचिका से जो है स्पेशल अपील याचिका दायर की है। राज्य सरकार जल्द से जल्द अपने स्टेट में जो है बड़े पैमाने पर बड़ी जो है आपकी शिक्षक भर्ती करने जा रही है। और यहाँ पर आगे बोला गया कि शिक्षकों की नियुक्ति करना चाहती है, लेकिन इसमें सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश जो है आपका आड़े आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट से अनुमति मिल जाने के बाद ही यहाँ पर BEd जो डिग्री धारक हैं उनको आवेदकों को भी प्राथमिक शिक्षकों के पद पर नियुक्ति का जो है यहाँ पर अवसर जो है आपका मिल सकेगा। मतलब यहाँ पर अभी भी जो है यहाँ पर बिहार सरकार को यहाँ पर कुछ उस तरीके का अनुमान है कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो BEd कैंडिडेट है उनको यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर में किसी भी तरीके से मौका मिल जाता है। फिर उसके बाद ये जो आपका अस्सी हज़ार पदों पर प्राइमरी शिक्षक भर्ती है उसमें यहाँ पर BEd वाले अभ्यर्थियों को शामिल करके जो आगे का प्रोसेस है जिसमें आपका रिजल्ट जारी करना है तो उसे हम यहाँ पर जो है वो जारी कर देंगे। और यहाँ पर आगे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके संख्या को लेकर बताया गया है, यहाँ पर आपका उसी को लेकर बताया गया है। जब आपका इसके पहले बीपीएससी और शिक्षा विभाग की मीटिंग हुई थी तो उसमें BEd वाले मामले को उसी तरीके से छोड़ दिया गया था और उस टाइम पे बोला गया था कि हमारे जो महाधिवक्ता हैं शिक्षा विभाग से उनसे यहाँ पर सलाह लेंगे, सलाह लेने के बाद ही यहाँ पर जो है हम बताएंगे। जो कि सलाह लेने ये जो इनके महाधिवक्ता हैं ये जो क्या किए कि पटना हाई कोर्ट में चले गए और पटना हाई कोर्ट में गए तो पटना हाई कोर्ट की तरफ से DElEd के पक्ष में जो है वो निर्णय आ गया। फिर निर्णय जैसे DElEd के पक्ष में आया तो फिर यहाँ पर के के पाठक के खुद जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाकर वहाँ पर जाकर जो है मतलब BEd वालों के BEd के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट में जो है अपनी याचिका जो है वो दायर किए। फिर आगे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया कि राज्य में BEd जो डिग्रीधारी हैं उनकी संख्या यहाँ पर करीब जो है आपके साढ़े चार लाख है, जबकि DElEd जो DElEd डिग्रीधारी वाले कैंडिडेट हैं उनकी संख्या एक लाख से भी कम है।
मतलब यहाँ पर पूरा पूरा आपका एक लाख भी जो है आपका यहाँ पर नहीं बताया गया है, बल्कि यहाँ पर एक लाख से कम जो है आपका संख्या मेंशन किया गया है। ऐसे में बिहार लोक सेवा आयोग मतलब बीपीएससी द्वारा जो परीक्षा ली जा रही है उसमें अधिकतर संख्या किसकी है, BEd वाले अभ्यर्थियों की संख्या है, DElEd वाले अभ्यर्थियों की संख्या कम है। इस आधार पर भी यदि BEd को मौका मिल जाता है तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मौका देना चाहिए और बीपीएससी प्राइमरी टीचर में BEd वाले अभ्यर्थियों को मतलब यहाँ पर शामिल करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर यदि इनके तरफ से बताया गया हो कि एक लाख से भी यहाँ पर कम संख्या है DElEd वालों का और सिर्फ DElEd को ही यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट यदि प्राइमरी टीचर में शामिल कर रही है तो टोटल आपकी वैकेंसी यहाँ पर अस्सी हज़ार है, तब तो ए, मतलब आपकी वैकेंसी ही कम पड़ जाएगी, क्योंकि नॉर्मल सी बात है सभी लोग तो क्वालिफाई करेंगे नहीं। लेकिन यहाँ पर हकीकत ये नहीं है, बल्कि आप सभी लोग को पता है कि टोटल जो बीपीएससी प्राइमरी टीचर में आवेदन आए हैं वो आपके लगभग आपके आठ लाख के लमसम आवेदन आए थे और इसमें जो DElEd अभ्यर्थियों की संख्या थी वो BEd अभ्यर्थियों की संख्या ये मतलब आधे थी, आधे आपके DElEd थे, आधे आपके BEd थे। थोड़ा बहुत आप मान सकते हैं दस बीस हज़ार के अंदर, मतलब दस बीस हज़ार आपके DElEd BEd वाले अधिक रहे होंगे और DElEd वाले दस बीस हज़ार कम। लेकिन आपने कई बार बीपीएससी चेयरमैन का स्टेटमेंट देखा था और आप अभी भी वीडियो आप अतुल प्रसाद जी का खोजेंगे तो आपको मिल जाएगा, जहां पर वो बोले थे कि टोटल हमारी जो रिक्तियां हैं उससे हमारा यहाँ पर एक गुना नहीं बल्कि जितना सीट है उतना नहीं बल्कि यहाँ पर पाँच गुना जो है वो DElEd अभ्यर्थियों की संख्या है, एक दो गुना नहीं बल्कि पाँच गुना। लेकिन यहाँ पर आपकी संख्या एक लाख से भी कम यहाँ पर जो है आपका मेंशन जो है वो आपका किया गया है। अब यहाँ पर न्यूज़पेपर की जो भी सच्चाई हो, या तो न्यूज़पेपर में जो टाइपिंग वाले हों यहाँ पर चलाकी किए हों, या फिर हकीकत में इस तरीके का याचिका दायर किया गया, मतलब याचिका में इस बात को जो है आपका मेंशन जो है किया गया हो, ताकि संख्या के आधार पर भी जो है आपका यहाँ पर मौका मिल जाए कि BEd वाले बीपीएससी प्राइमरी टीचर में एलिजिबल जो है वो रहेंगे। और जो कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको न्यूज़ देखने को मिल रहा है कि खुशखबरी BEd पास भी जो है प्राइमरी शिक्षक बनेंगे। ये आपका कब का न्यूज़पेपर है, जब आपका 28 जून 2018 को एनसीटी की तरफ से अधिसूचना जारी करके BEd वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी में शामिल किया था, तो उस टाइम पे भी आपका संख्या के आधार पर BEd वालों को शामिल किया गया था। इसीलिए हम यहाँ पर जो है बोल रहे हैं कि ऐसा भी हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट से संख्या के आधार पर BEd वाले अभ्यर्थियों को बीपीएससी प्राइमरी टीचर में शामिल करने का मौका जो है वो आपका मिल सकता है। अब यहाँ पर संख्या के आधार पर बोलेंगे तो थोड़ा सा यहाँ पर समझिए, ये यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका एनसीटी का अधिसूचना जारी किया गया था और उस टाइम पर बोला गया था कि आप नौकरी करने जाएंगे तो दो साल के अंदर छः महीने का जो आपका ब्रिज कोर्स है उसे आपको करना पड़ेगा। और ये जो आपका नौ लाख पद हैं वो यहाँ पर सिर्फ प्राइमरी शिक्षकों के जो है आपके पद खाली हैं, जिसमें से आपका बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल में इस मतलब इसी स्टेट में अधिकतर जो है आपकी आधे से अधिक जो है आपकी रिक्तियाँ हैं, जो कि अभी भी आप देखेंगे तो आपका 2018 का न्यूज़ है, लेकिन अभी भी आप देखेंगे तो वहीं के लमसम आपकी रिक्तियाँ हैं। यूपी में, बिहार में भी देखेंगे तो एक लाख के लमसम प्राइमरी टीचर की रिक्तियाँ हैं रिक्तियाँ हैं। यूपी में भी देखेंगे तो यूपी में भी आपका दो से अढ़ाई लाख जो है प्राइमरी टीचर की रिक्तियाँ हैं। उसी तरीके से मध्य प्रदेश, झारखंड, हर एक स्टेट में जो है आपके प्राइमरी शिक्षकों की रिक्तियाँ हैं। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एनसीटी को लेकर की संख्या के आधार पर हम यहाँ पर क्यों बोले हैं। देखिए, जब यहाँ पर 2017 से पहले जब आपका प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती होती थी तो उस टाइम पे क्या होता था कि वहीं DElEd अभ्यर्थी जो है एलिजिबल होते थे स्टार्टिंग में, क्योंकि स्टार्टिंग में BEd वाले अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर के लिए एलिजिबल नहीं थे। फिर उसके बाद क्या होता था कि आपका अलग अलग स्टेट में मतलब अलग अलग स्टेट में प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती होती थी तो हमेशा जो है एनसीटी से अनुमति मांगा जाता था कि हमारे पास BEd अभ्यर्थियों की संख्या कम है, अरे DElEd अभ्यर्थियों की संख्या कम है तो हम वहाँ पर प्राइमरी शिक्षकों की जो पूर्ति है उसे हम यहाँ पर कैसे करेंगे, क्योंकि नॉर्मल सी बात है उस टाइम पर कोई उतना पढ़ता ही नहीं था, पढ़ता भी था तो सब कोई सोचता था कि हम BEd कर लें, BEd करने के बाद हमको ए, मतलब ए, कई जो है हमें मौका जो है वो मिलेगा, तो DElEd कोई करता नहीं था। तो फिर उस टाइम पे एनसीटी की तरफ से अलग अलग राज्य को अलग अलग तरीके से निर्देश देकर उस राज्य की शिक्षक भर्ती का जो मतलब प्रोसेस था उसे कंप्लीट कराया जाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है कि बात आता है केवीएस को, तो केवीएस में आपका यही मैटर फंसता है। केवीएस पीआरटी में DElEd वाले अभ्यर्थियों की संख्या कम होती है। आपने बीपीएससी के चेयरमैन है अतुल प्रसाद जी, उनका स्टेटमेंट देखा होगा तो शायद आपको पता होगा जब वो केवीएस के बारे में बात कर रहे थे और BEd वालों का किस तरीके से एंट्री होता है उसके बारे में वो बता रहे थे। तो केवीएस में भी उसी तरीके से आपका रिक्तियाँ कम, मतलब शिक्षकों के मतलब शिक्षक जो है कम मिलते हैं। तो फिर यहाँ पर एनसीटी की तरफ से सरकार मतलब यहाँ पर मंथन करने के बाद यहाँ पर फाइनल आपका डिसीजन लिया जाता है कि हम यहाँ पर क्या करें कि एक ऐसा प्रोग्राम बनाएं जिसमें यहाँ पर BEd वाले अभ्यर्थी भी प्राइमरी टीचर में एलिजिबल हो जाए। तो बस आपका यही प्रोग्राम बना दिया गया। छः महीने का जो आपका डिप्लोमा होता है, जो आपका ब्रिज कोर्स होता है, BEd वाले अभ्यर्थी कर लेंगे, प्राइमरी टीचर में एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन उस समय के बाद हमेशा जो है आपका एक शर्त रखा जाता था कि ये जो आपका BEd वाले ब्रिज कोर्स करके प्राइमरी टीचर में एलिजिबल रहेंगे तो ये हमेशा के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे, बल्कि उस टाइम तक एलिजिबल रहेंगे जब तक DElEd अभ्यर्थियों की संख्या पर्याप्त मात्रा में जो है वो ना हो जाए। लेकिन आप सभी लोग को पता है कि DElEd अभ्यर्थियों की संख्या पर्याप्त मात्रा में हो गई, लेकिन उसके बाद भी BEd अभ्यर्थी प्राइमरी टीचर के लिए मतलब एलिजिबल हुए होते रह गए। फिर अलग अलग स्टेट में BEd वाले अभ्यर्थियों को बाहर नहीं किया गया। फिर आज जो है आपका मामला इस तरीके से हो गया। फिर यहाँ पर कई सालों के बाद यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को BEd वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी से जो है वो अपात्र यहाँ पर किया गया। तो ये आपका टोटल मौका था जो कि यहाँ पर संख्या के आधार पर, तो थोड़ा सा यहाँ पर डर है कि कहीं जो के के पाठक की तरफ से याचिका दायर की गई है तो कहीं उस याचिका में संख्या के बल पर, मतलब संख्या कम होने के कारण कहीं इस तरीके का मैटर ना फंस जाए कि BEd वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी टीचर में शामिल जो है वो आपका मतलब कर न लिया जाए। लेकिन इतना आप समझिएगा कि शामिल कर भी लिया जाता है तो भी यहाँ पर जो है आपका दिक्कत है कि किसी भी तरीके से बिहार सरकार यदि चाहे कि हम तथ्य छुपाकर कोई सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर करा लें तो देखिए ये भी आपका फंसेगा, क्योंकि अभी तो आपका एग्जाम हुआ है, अभी आप रिजल्ट निकालेंगे, रिजल्ट निकालने के बाद आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करेंगे, उसके बाद ना इन लोग को ज्वाइनिंग देंगे। और नॉर्मल सी बात है ज्वाइनिंग यदि जब तक नहीं मिलेगा तब तो, तो आसानी से जो है इन लोग फंस सकते हैं। और उस टाइम तक जो DElEd वाले अभ्यर्थी हैं ये थोड़े ही बैठे रहेंगे, ये भी तो कोर्ट केस करेंगे। जैसे अभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपका निर्णय आया कि BEd वाले ग्यारह अगस्त से एलिजिबल नहीं रहेंगे, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में और अपने स्टेट में हर एक स्टेट के BEd वाले ए, मतलब कई तरीके से बहाना लगाकर या फिर कई मतलब अलग अलग मैटर को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर किए गए, उनके BEd वाले अभ्यर्थियों की तरफ से याचिका दायर की गई, लेकिन हर एक याचिका जो है वो आपकी खारिज हुई। और फिर उसी तरीके से मान लीजिए हो जाता है तो DElEd वाले अभ्यर्थी बैठेंगे थोड़े ही, वो भी अपना हाई कोर्ट हो या फिर सुप्रीम कोर्ट हो वहाँ तो जाएंगे भी, क्योंकि DElEd वाले अभ्यर्थियों की संख्या मतलब DElEd वाली जो कैंडिडेट है उनका यहाँ पर जो पलड़ा है वो यहाँ पर भारी है, क्योंकि DElEd के पास सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, एनसीटी का ऑर्डर है और खुद यहाँ पर बीपीएससी प्राइमरी टीचर की वैकेंसी हो रही है तो पटना हाई कोर्ट का ऑर्डर है। तो यहाँ पर देखिए यदि DElEd वाले अभ्यर्थी चले जाते हैं कोर्ट में तो यहाँ पर वैकेंसी को लेकर दो ही चीज़ होगा, या तो आपकी वैकेंसी पर रोक लगेगा या तो यहाँ पर वैकेंसी आपका मान लीजिए बीपीएससी प्राइमरी टीचर में सिर्फ DElEd को भी यहाँ पर शामिल करने का मौका मिलता है, तो इसका मतलब साफ है कि ये जो आपकी वैकेंसी है कुछ टाइम के लिए ठप हो जाएगी, मतलब स्थगित हो जाएगी जब तक आपका लोकसभा 2024 वाला चुनाव जो है वो समाप्त नहीं होता है। क्योंकि यहाँ पर दोनों अभ्यर्थियों को खुश करना है। यहाँ पर BEd वाले अभ्यर्थी तो इसलिए खुश हो जाएंगे क्योंकि इनको तो लड़ना ही नहीं पड़ा है, खुद इनके मतलब इनका रिपोर्ट लेकर या फिर इनका साथ लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जो है वो आईएसके के पाठक हों वो जो है वो चले जा रहे हैं और यहाँ पर BEd अभ्यर्थियों को लड़ना ही नहीं पड़ा है, तो वो ऐसे खुश हो गए। और जो DElEd वाले अभ्यर्थी हैं वो ऐसे खुश होंगे कि जो BEd वाले अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पर शामिल नहीं किया गया, उनका रिजल्ट जो है वो शामिल करके नहीं बनाया गया, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, पटना हाई कोर्ट का निर्णय हमारे पास है। तो अब देखिए अब क्या होता है, कहीं ना कहीं इसमें भी आपके पॉलिटिक्स एंट्री ले ली है, तो कहीं ना कहीं अब या तो कोई उस तरीके का मतलब सख्त कोर्ट का ऑर्डर हो तभी, नहीं तो मतलब आप समझिए कि प्राइमरी टीचर वैकेंसी में थोड़ा सा जो है आपका समय यहाँ पर लगेगा। और बाकी यहाँ पर यह भी है कि यदि मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट से किसी भी तरीके से बिहार सरकार ऑर्डर भी लेती है तो सबसे बड़ा मुसीबत आपका CTET वाला है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है एनसीटी के मतलब एनसीटी का गजट रद्द होने के बाद सीबीएसई तो मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर मान ली, और जो आपका CTET पेपर वन है मतलब BEd अभ्यर्थियों का, वो तो यहाँ पर आपका निरस्त हो गया, मतलब यहाँ पर इनवैलिड हो गया, और एनसीटी कभी अनुमति भी नहीं लेगी, अनुमति भी नहीं देगी CTET वाले मैटर को लेकर। तो क्या आप बिना पात्रता के, हमें पता है कि बहुत सारे अभ्यर्थी बिहार शिक्षक पात्रता एग्जाम क्वालिफाई किए होंगे, लेकिन सभी तो क्वालिफाई नहीं किए होंगे, तो फिर बिना पात्रता के कैसे वो लोग प्राइमरी टीचर में जो है गवर्नमेंट टीचर बनेंगे। और यहाँ पर जब मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑर्डर भी हो जाता है तो बिना एनसीटी के अनुमति से कोई भी आपका क्वालिफिकेशन डिसाइड नहीं होता है, क्योंकि आप भले ही बीपीएससी प्राइमरी टीचर का एग्जाम दिए हो या फिर किसी भी राज्य के आप शिक्षक भर्ती में शामिल हो रहे हो, तो बिना एनसीटी के अनुमति से वो राज्य जो है वो आपकी योग्यता को निर्धारित नहीं करता है। जो आपकी योग्यता निर्धारित होता है वो आपका एनसीटी की तरफ से निर्धारित होता है। इसीलिए आपने नोटिफिकेशन में देखा होगा, बीपीएससी प्राइमरी टीचर के भी नोटिफिकेशन में आपने देखा होगा, तो उसमें साफ साफ बोला गया था कि एनसीटी के परामर्श से ही विभाग का निर्णय अंतिम होगा। तो एनसीटी कभी तो निर्णय देगी नहीं, क्योंकि एनसीटी अपने वेबसाइट से खुद अपनी अधिसूचना रद्द होने वाला अधिसूचना को हटा दी है और सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को एक लेटर जो है वो जारी की थी कि जो आपका ग्यारह अगस्त 2023 वाला सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसको यहाँ पर माना जाए, मतलब प्राइमरी शिक्षक भर्ती में या फिर प्राइमरी के पात्रता एग्जाम में BEd वाले अभ्यर्थी एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो ये है आपका पूरा डिटेल मैटर। बाकी जो आपका टेलीग्राम चैनल है, कमेंट बॉक्स में लिंक रहेगा टेलीग्राम चैनल का, उससे भी आप जुड़ जाएगा। बाकी जो कोई भी अपडेट या फिर जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन होता है, देखिए यहाँ पर इस, इस प्लेटफॉर्म के, इस प्लेटफॉर्म पे आपके ऑथेंटिक यहाँ पर शेयर किए जाते हैं। ऐसा नहीं कि आप BEd वाले अभ्यर्थी हैं तो आपके पक्ष में, DElEd वाले अभ्यर्थी हैं तो आपके पक्ष में। जो निर्णय है हमने आपको यहाँ पर सामने दिखा दिया कि BEd वाले अभ्यर्थी किस तरीके से एलिजिबल हुए, कैसे उन लोगों की प्राइमरी में एंट्री होती है, जो कि संख्या बल के आधार पर। और यहाँ भी सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई है तो शायद संख्या बल के आधार पर कुछ तथ्यों को यहाँ पर छुपाकर वो चाहती है कि संख्या बल पर यहाँ पर BEd वाले अभ्यर्थियों को शामिल कर लिया जाए, जो कि हम यहाँ पर यह भी बताएं कि मान लीजिए थोड़ा सा क्षणिक समय के लिए BEd वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पर खुशी हो जाता है कि सुप्रीम कोर्ट से यहाँ पर बिहार सरकार कोई उस तरीके का ऑर्डर ला दी कि शामिल करने को लेकर, तो DElEd वाले अभ्यर्थी फिर कोर्ट में चले जाएंगे, तो फिर आपकी वैकेंसी जो है फंस जाएगी। तो नॉर्मल सी बात है, जब आप नौकरी पाएंगे ही नहीं तो आपका BEd हो या फिर DElEd हो, कोई करने से यहाँ पर मतलब ही नहीं है, क्योंकि पॉलिटिक्स तो मतलब हर एक चीज़ में चला है और यहाँ पर शिक्षक भर्ती हो और इतने बड़े स्तर पर शिक्षक भर्ती हो, उसमें पॉलिटिक्स ना हो ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो अभी के लिए यही अपडेट है और आप इस platform right to education Sonbhadra को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट या फिर जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन आता है वो यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दिया जाता है। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you, thank you.